हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने सिक्योर EMI का कंप्लीट इंस्टॉलेशन प्रोसेस दिखा रहा हूँ, जो जो कि एक सैमसंग के मोबाइल के अंदर हम इंस्टॉलेशन कर लिए हैं। यह एक पैच फाइल होगी जिसके अंदर हम ओटीजी का इस्तेमाल करेंगे। तो इसके लिए जो हमें ज़रूरत रहेगी वो सबसे पहले एक डीलर मोबाइल फ़ोन की, एंड्रॉयड फ़ोन, जिससे हम लॉक लगाएंगे। दूसरा हमारे पास कस्टमर का फ़ोन जिस पर लॉक लग रहा है। दोनों के अंदर इंटरनेट कनेक्शन होना कंपलसरी है और एक ओटीजी केबल। डीलर फ़ोन के अंदर आपके पास दो सॉफ्टवेयर होने कंपलसरी हैं, एक सिक्योर EMI डीलर ऐप, जैसा कि ये आप देख रहे हो, ये मैंने ओपन कर दी है। दूसरा आपके पास सिक्योर EMI का मैनेजर ऐप, जैसा कि ये चेक कर रहे हो। इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, कस्टमर के फ़ोन के पास जाने के लिए हमें अपने डीलर फ़ोन से एक मोबाइल ऐप अपनी कस्टमर की क्लाइंट ऐप को शेयर करना होगा। उसके लिए हम डीलर ऐप को लॉगिन करेंगे। आपके सामने मैंने अपना डीलर अकाउंट लॉगिन कर लिया है। डीलर ऐप लॉगिन करने के बाद आपको शेयर वाले बटन पे क्लिक करना है, जो कि कस्टमर के फ़ोन का आपको ब्लूटूथ ऑन करने के करना भी रहेगा। साथ में कस्टमर के फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन कर लेंगे और अपने ब्लूटूथ से कस्टमर के फ़ोन पे शेयर कर लेंगे। जैसा कि अब ये देख रहे हो, ये कस्टमर का फ़ोन है, तो इसके अंदर हमें अपना ब्लूटूथ को ऑन करना है। ब्लूटूथ ऑन करने के बाद डीलर मोबाइल के अंदर ब्लूटूथ का ऑप्शन शो करने स्टार्ट कर जाएगा। डीलर ऐप से मैंने उसको सेंड कर दिया है। अब कस्ट-, हमारे कस्टमर के फ़ोन पे ये ऑप्शन आ गया है कि जो फ़ोन है, जो ऐप है, उसका ये नाम रहेगा, जो फाइल आ रही है उसको एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद उस फाइल को हम ओपन करेंगे। इंटरनेट चलता होना चाहिए, इंटरनेट की हेल्प से आप इसको ओपन कर लेंगे। गूगल क्रोम के अंदर इस लिंक को ओपन करना है। इस लिंक से आपको, अ, हमारे वेबसाइट पे चला जाएगा। डाउनलोड ऐप पे क्लिक करते ही आपके पास तीन लिंक दिखेंगे, जो कि सबसे पहले लिंक है डाउनलोड ऐप, दूसरा है डाउनलोड पैच ऐप, तीसरा है डाउनलोड मैनेजर। डाउनलोड मैनेजर आप डीलर के लिए है तो कस्टमर का कोई रोल नहीं है। डाउनलोड ऐप जो मोड, अ, सेटअप है ये ओप्पो और रियलमी फ़ोन के लिए रहेगा। बाकी जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन है वहाँ पे पैच ऐप का यूज़ करेंगे। यह फ़ोन सैमसंग का है तो हम सैमसंग के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड पैच ऐप का इस्तेमाल करेंगे। इस बटन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो हमारी पैच फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुकी है। डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो हमें दिखाई दे रहा है कि हमारी पैच फाइल इंस्टॉल हो रही है। इस पैच फाइल पर हमें इंस्टॉल होने तक का, डाउनलोड होने तक का हम वेट करेंगे। जैसे ही डाउनलोड कंप्लीट हो गया है, आप देख रहे हो कंप्लीटेड है, इस बटन पे क्लिक करेंगे और इंस्टॉल बटन का एक ऑप्शन आएगा। जैसे ही यह इंस्टॉल के लिए हमारे पास ऑप्शन आ रहा है, हम ओपन करेंगे तो हमारे पास इस ऐप में से डिटेल्स ओपन आ गया, जिसके अंदर हम कस्टमर की डिटेल को फिल करेंगे, जो कि हमारे फ्यूचर के लिए काम आएगी। उसी डिटेल्स को देखकर ही हम कस्टमर के मोबाइल को लॉक लगा पाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, सबसे पहले हमसे मांगा, मांगा जा रहा है लोन अकाउंट नंबर। इसके अंदर आप अपना इनवॉइस नंबर या अपना यूनिक रेफरेंस नंबर, जिससे आपको पता लग सके कि आपने उसको कौन सा मोबाइल दिया हुआ है।
अदरवाइज़ आप कोई मैनुअल लेज़र लगा रहे हो, उनका लेज़र नंबर, जो भी आपका एंट्री नंबर होगा वो डाल सकते हो। मैं एक इनवॉइस नंबर के रूप में इसमें डालने जा रहा हूँ। ये मेरा एक इनवॉइस नंबर है, कस्टमर है जिसको हम सेल कर रहे हैं। मान लीजिए यहाँ पे मैं कस्टमर का यूज़ कर रहा हूँ, मोहित बंसल, ठीक है। मोबाइल नंबर के लिए हम यहाँ पे कस्टमर का ही मोबाइल नंबर डाल रहे हैं और यहाँ पे ईमेल आईडी भी हमें कस्टमर की डालनी है। यहाँ पे हम अपनी ईमेल आईडी डाल रहे हैं, sales at the rate secure E M I E M I dot com. Dealer code, इसके लिए आपको क्या करना होगा, अपना डीलर ऐप ओपन करना है। वहाँ पे जब आप ऊपर वाली विंडो में जा रहे हैं, सबसे ऊपर लॉगिन करने के बाद आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर शो हो, अपना डीलर काउंटर नेम शो होता है। उसके ऊपर ब्रैकेट में जो लिखा हुआ है वो सारा का सारा आपका डीलर कोड है। इसको आप याद रखिए, छोटा सा डीलर कोड होता है। ब्रैकेट के अंदर जैसे मेरे डीलर ऐप के अंदर लिखा हुआ है ई आर पी बिज, तो आपको ई आर पी बिज का यूज़ करना है एक्टिवेशन की। अब आपको एक्टिवेशन की लेना कहाँ पे है, जो डीलर ऐप है आप उसको जब लॉगिन करते हैं तो उसके अंदर आपको दो ऑप्शन दिखाता है, यूज्ड की एंड रिमेनिंग की। रिमेनिंग की is means आपका जो स्टॉक आपके पास पड़ा है, अगर आपका रिमेनिंग की जीरो हो गया तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल करिए, उनसे अपनी बिलिंग करवाइए ताकि आप आगे मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। रिमेनिंग की पे क्लिक करने के बाद आपके पास जितना भी स्टॉक है सारा दिख जाएगा। वहाँ पे जो है की दिखेगी, ब्लैंक होगी वो सारी डिटेल्स, उस डिटेल्स में से आपको एक्टिवेशन की लेना है। ये हमारा एट डिजिट का एक्टिवेशन की है, सारे डिजिट हमारे यहाँ पे कैप्स में आएंगे। जैसा कि ये एक्टिवेशन की जहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ इस ऑप्शन में, इस एक्टिवेशन की के बाद आपको टू टू ये प्रेस करना है, ठीक है। ये एक्टिवेशन की मेरी कंप्लीट हो गई है। ये सारी डिटेल हमारी कस्टमर की है। यहाँ पे मैंने स्पेलिंग में मिस्टेक कर दिया है, इसको भी ठीक कर देते हैं। मोहित बंसल था, कुछ बाय मिस्टेकली कुछ और टाइप हो गया, मोहित बंसल। <clears throat> नाउ ये सारी डिटेल हमारी क्रॉस चेक हो गई है, कस्टमर की डिटेल है। वहाँ पे लोन आईडी में आप कस्टमर का Aadhaar number, PAN card number, reference number कुछ भी डाल सकते हैं अपने डेटा के लिए, वो आप अपने हिसाब से यूज़ करिए। एक्टिवेशन पे क्लिक करने के बाद आपसे मोबाइल फ़ोन कुछ परमिशंस मांगता है। ये टोटल परमिशंस सिक्योर है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि हम आपकी कोई सिक्योरिटी लैप्स हो रही है, आपका डेटा चोरी हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इन्फॉर्म हम इन परमिशंस को अलाउ करेंगे। अब अलाउ करने के बाद हम बैक बटन दबाएंगे। यहाँ पे कई बार कुछ टाइम लेता है, ये आपकी टोटल प्रोसेसिंग पे डिपेंड रहेगा आपके फ़ोन का प्रोसेसर कितना बड़ा है। अगर फ़ोन का प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्पीड से ये बैक चला जाता है। अब बैक जाने के बाद हमसे एक इन्फॉर्मेशन दोबारा मांग रहा है अलाउ के लिए, यहाँ पे अलाउ कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारे पास नाइन ऑप्शंस हैं जिन सभी को हमें अलाउ करना है। अभी ये कुछ बाय डिफ़ॉल्ट अलाउ होते हैं, कुछ हमें मैनुअल करना पड़ता है। अब इसमें कुछ ग्रीन बटन्स हैं, कुछ रेड बटन हैं, हम सभी को ग्रीन करना है। ग्रीन करने के लिए बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, इसका मतलब होता है कि यह ऐप आपके फ़ोन की किसी भी तरह से बैटरी का यूज़ ना करे।
ज़्यादा यूज़ ना करे, कहीं बैकग्राउंड में वो चलती जाए और आपका बैटरी लगती जाए, तो हम इसको अलाउ कर दें कि बैटरी कम से कम लगे और बैकग्राउंड में ख़त्म ना करे कुछ भी। आपको वन बाय वन सभी पे क्लिक करना है, ये अलाउ होती जाएगी। जैसे इस पर क्लिक किया, जब कहीं पे आपको क्लिक करने के बाद कुछ ऐप्स दिखती हैं, that means आपको उस ऐप में जाके अपनी ऐप को ढूंढना है सिक्योर EMI को, और उसके अंदर ये यह बटन है, इसको क्लिक कर दोगे तो ये परमिशन दे देगा। यूजेस के अंदर भी जाओगे तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी ऐप्स दिख रही हैं, तो that means हमें सिक्योर EMI को ढूंढना है। ढूंढने के बाद इसको अलाउ कर देना है। वापस आएंगे, <clears throat> admin device admin है, इसको भी एक्टिवेट करना है। ऑटो स्टार्ट है, इस पर भी क्लिक करना है। ये देखिए ये अपने आप ग्रीन हो गई थी तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वापस चले जाएंगे। अब बैटरी यूजेज है तो इसके अंदर हमें स्टेप दिए हुए हैं। कई फ़ोन्स के अंदर तो हमें कुछ फ़ोन के अंदर जाके वहाँ उस ऑप्शन में इनेबल करना पड़ता है। कुछ मोबाइल्स ऐसे हैं गो टू सेटिंग पे क्लिक करते ही ये अपने आप हो जाता है। आप बैक जाके देखोगे ये हो चुका है। एक्सेसिबिलिटी परमिशन यहाँ पे भी आपको अलाउ करना है। इसमें देखिए आपको ढूंढना है एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन कहाँ पे है। यहाँ पे इंस्टॉल वन सर्विस दिखा रहा है, that means हमें इस सर्विस के अंदर कुछ परमिशन देनी है। आप इस पर क्लिक करोगे, सिक्योर EMI का नाम आ चुका है हमारी ऐप का, इसको अलाउ कर दोगे। यहाँ पे देखिए आपके पास दो ऑप्शन अलाउ के लिए, अगर आप शॉर्टकट को इनेबल करोगे तो आपके पास कुछ नीचे एक इन्फॉर्मेशन आती है अलाउ करने के लिए, ये बंदा सा जो है ना लोगो दिख जाता है। कई बार कस्टमर इससे इरिटेट होता है तो शॉर्टकट आप इसको डिसेबल रखिए, नहीं तो कस्टमर पूछेगा ये क्या है। उस बेटर है कि हम इसको डिसेबल रखें, हमारे ज़रूरत का नहीं है। सिक्योर EMI enable हो गया। अब हमें यहाँ पे वापस बैक जाएंगे, देखिए सारे के सारे हमारे ग्रीन हो गए हैं। अब कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए आपके सामने एक ऑप्शन आ रहा है, device lock can not be enable, enable it via secure EMI manager app. Secure EMI manager app आपको मैं दिखा देता हूँ। यह ऐप आपके पास सिर्फ और सिर्फ डीलर मोबाइल में आपके पास रहेगी। डीलर फ़ोन के अंदर आप इसको मिलाओगे तो डीलर फ़ोन में ही आपको। अब मुझे OTG का कनेक्ट करना है। OTG connect करने से पहले हमें कुछ स्टेप्स को फॉलो करना पड़ता है। उन स्टेप्स को चाहे आप पहले फॉलो कर लीजिए चाहे बाद में कर लीजिए। अब इस बटन को सेंटर वाले बटन से इसको मैं मिनिमाइज़ कर रहा हूँ। जो स्टेप है वो क्या है उनको ध्यान से देखना है। सबसे पहले हमें अपने मोबाइल्स के अंदर सेटिंग्स में जाना है। अगर हमारे फ़ोन के अंदर कोई अकाउंट डला हुआ है उस अकाउंट को रिमूव करना है। गूगल अकाउंट हो, कोई भी अकाउंट हो, उसको रिमूव करना है, वो हमें एक बार निकालना पड़ेगा। वैसे भी हम नया मोबाइल दे रहे हैं तो नेचुरल है उसके अंदर कोई भी अकाउंट नहीं होता। उसके बाद हम अपने फ़ोन के अंदर अबाउट फ़ोन में जाएंगे। अबाउट फ़ोन के अंदर जाने के बाद यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन ऑन करना होता है। ये मेरा ऑन पड़ा है, इसको मैं डिसेबल करता हूँ ताकि आपको दिखा पाऊँ कैसे करना होगा। देखिए मेरा डेवलपर ऑप्शन बंद हो गया। अब मुझे इस डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करना है। अबाउट फ़ोन में जाऊँगा। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाना है और यहाँ पे एक बिल्ड नंबर है, इस बटन पे हमें रैंडमली क्लिक करना है, बार बार टैप करना है तो हमारा डेवलपर मोड ऑन हो जाएगा। जैसे आप देखिए मैं क्लिक कर रहा हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, नीचे लिखा हुआ developer mode is enable now. Enable होने के बाद हम वापस जाएंगे, इसी ऑप्शन में हमें डेवलपर मोड वो शो होने लगा जो कि मैंने पहले बंद कर दिया था। डेवलपर ऑप्शन में जाएंगे, इसके अंदर जाने के बाद हमें यहाँ पे ढूंढना है यूएसबी डिबगिंग, इसको ऑन करना है। अलाउ करने के बाद हम इसमें से वापस बाहर आ जाएंगे, अपनी ऐप के अंदर दोबारा चलेंगे, मिनिमाइज़ की हुई थी इस ऑप्शन के अंदर। अब यह हमारी ऐप लगभग रेडी है, सिर्फ ओटीजी का काम पेंडिंग है। अपने फ़ोन के अंदर हम ओटीजी को कनेक्ट करेंगे। यह मैं ओटीजी के अंदर कनेक्ट कर दिया। ओटीजी का मतलब हमें डेटा केबल इस क्लाइंट के फ़ोन में डालनी है और ओटीजी केबल हमारे डीलर ऐप फ़ोन में डालनी है। अब इसके अंदर डालने के बाद अब डीलर फ़ोन के अंदर सिक्योर मैनेजर, EMI मैनेजर के नाम से हमारे पास ऐप आ चुकी है। इस ऐप को हम यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे इसको ऐसे ही छोड़ देना है, वेट करना है जब हम कस्टमर के फ़ोन को और डीलर के फ़ोन को दोनों को आपस में ओटीजी की हेल्प से कनेक्ट करेंगे। ओटीजी हमें लगानी कहाँ पे है, वो डीलर के फ़ोन से कस्टमर के फ़ोन पे लगानी है। जो यूएसबी डाटा केबल होगी वो कस्टमर के फ़ोन में लगेगी। ओटीजी डीलर ऐप के अंदर भी हम कनेक्ट कर रहे हैं। डीलर ऐप में कनेक्ट करते ही मेरे पास एक ऑप्शन आएगा अलाउ के लिए, इसको अलाउ कर देंगे। अब सेम ऑप्शन मेरे पास क्लाइंट सिस्टम में भी आ चुका है, इसको भी अलाउ करना है। अलाउ करते ही डीलर विंडो खुल जाती है।
डीलर ऐप के अंदर एक
जब रन बटन पे क्लिक करेंगे डीलर ऐप के अंदर हमें प्रोसेसिंग लेते ही हमें दिखा देगा lock set successfully. Dealer app का काम खत्म हो चुका है, ओटी सिक्योर EMI मैनेजर का काम इतना ही था। अब हम वापस अपने फ़ोन के अंदर जाएंगे, कस्टमर के फ़ोन के अंदर। जब हम कस्टमर के फ़ोन के अंदर कंटिन्यूस पे क्लिक करेंगे हमारा प्रोसेस आगे चल जाएगा और डिवाइस लॉक इनेबल सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। हाइड नोटिफिकेशन को आप इनेबल कर सकते हो, यहाँ से हाइड नोटिफिकेशन इनेबल हो जाएगा। इसको बैक बटन से आप वापस चले जाओगे। अब देखिए मेरा फ़ोन फुल्ली इंस्टॉल्ड हो चुका है, मेरी E M I secure E M I install हो चुकी है। अब मैं जैसे इस बटन पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे हमारी एक डिटेल आ चुकी है। कस्टमर इसको क्लिक करने के बाद भी अनइंस्टॉल नहीं कर सकता। यहाँ पे क्लिक करते हैं तो अनइंस्टॉल का बटन होता है, नहीं कर पाएगा। इसको कहीं भी ड्रैग करेगा नहीं कर पाएगा, हिला भी नहीं सकेगा। अब दूसरा सेटिंग के अंदर कस्टमर जाके इसको रिमूव करने की कोशिश करता है तो कस्टमर के पास ऑप्शन होता है अबाउट फ़ोन। अबाउट फ़ोन के बाद रीसेट, रीसेट पे क्लिक करेंगे तो अभी हमारे पास वही ऑप्शन आई थी और उसको बंद कर देता है। डेवलपर मोड आपका होना है, उसको चाहे तो आप कस्टमर के सिस्टम में से बंद कर सकते हो, वैसे ये अब करने नहीं दे रहा तो इसकी हमें ज़रूरत भी नहीं है। अब देखिए हम इसको लॉक लगा के देखते हैं कैसे लगेगा। अब ये डीलर ऐप ओपन हो चुकी है, जैसे कि मैंने रिमेनिंग की और ये दोनों बताए थे। ऊपर मेरा डीलर कोड शो हो रहा है ई आर पी बीस। अब यूज्ड की के अंदर जाऊंगा तो अभी जो फ़ोन हमने लगाया है उसकी डिटेल हमारे पास सबसे ऊपर आ जाएगी। ये देखिए मोहित बंसल के नाम से मैंने इसको इंस्टॉल किया था।
तो यह इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ चुकी है। अब जैसे ही मैं इस यहाँ पे इसका एंड्रॉयड वर्जन मुझे दिखाई दे रहा है, लोन आईडी दिखाई दे रहा है, टाइम दिखाई दे रहा है, वो सब कुछ मुझे सारी इन्फॉर्मेशन मेरे डीलर फ़ोन में आ चुकी है। अब कस्टमर मान लीजिए हमारे से कहीं पे भी बैठा है, कितना भी दूर है, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हम अपने फ़ोन के अंदर लॉक बटन पे क्लिक करेंगे। अब कस्टमर का फ़ोन जैसा कि आप देख सकते जैसा कि आप देख सकते हो लॉक हो चुका है। अब उसको ओपन करेगा, उसके पास एक ही मैसेज है कि आपका फ़ोन किसी कारण से या तो आपका फ़ोन स्टोलन हो चुका है या ईएमआई पेंडिंग है, जिस वजह से वो लॉक लग चुका है। अब अनलॉक बटन पे क्लिक करेंगे तो यह फ़ोन हमारा अनलॉक भी हो जाएगा साथ के साथ। अब इससे हम अपने सारे काम कर सकते हैं। जैसे ही कस्टमर का फ़ोन लॉक होगा तो कस्टमर डेफिनेटली आपको कॉल भी करेगा और सेम टाइम पे आपको बोलेगा कि सर मेरे जो ओवरड्यू है उसको ले लीजिए और मेरा फ़ोन अनलॉक कर दीजिए। ये बिल्कुल अच्छा प्रोसेस है। अपनी फाइनेंस की रिकवरी को बड़ी जल्दी हार्डली उसको एक दिन या दो दिन डिले के अंदर अंदर आप रिकवरी कर सकते हो।